अस्सलामू अलैकूम वरेमतुल्लाहिव वबरकातो हूँ वेलकम बैक टू आवर चैनल मिसेस खान का किचन आए दोस्तो आज हम बनाएंगे चिकन सुक्का मसाला विद सिमी ग्रेवी रेसिपी यह ऐसा चिकन सुक्का मसाला है जो उंगलियां चाटने पर मजबूर कर देंगा चलिए दोस्तो आज हम आपको देंगे चिकन सुक्का मसाले की रेसिपी जो सिम्पल मसालों से हमारे खर में हमारे किचन में जो मसाले अवेलेबल होते हैं उनी मसालों का हम इस्तेमाल करकर ये चिकन सुका मसाला हम बना कर तयार करेंगे वो भी quick and easy चिकन सुका मसाला recipe चलिए दोस्ते बनाना शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिवराह्मानिरहीम तबसे पहले मैं यहां पर चिकन को वाश करकर ले ली हूं इसमें मैं 2 टी स्पून आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्ची और नमक कमिया ज़्यादा भी कर सकते हैं अभी मैं इसमें हाफ चमच हल्दी पॉडर एड़ करूंगी उसके बाद मैं यहाँ पर 2 टी स्पून धनिया और जीरे का मिक्सर पॉडर है अपने हिसाब से आप मसालों की कमिया ज़्यादा भी कर सकते हैं अभी मैं इसमें चिकन मसाला पॉडर एड़ करूंगी टू टी स्पून उसके बाद हम इसमें नमक एड़ करेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें मैं कलर आने के लिए थोड़ा सा फूट कलर एड़ करूंगी यह आपशनल है आपको पसंद है तो दालिए नहीं तो आप इसकी पी कर सकते हैं फूट कलर से जायखे में कुछ भी चेंजस नहीं होंगे सिर्फ कलर अच्छा लगेंगा फिर अभी मैं यहाँ पर एक से दो लेमू कारस इसमें एड़ करूंगी अच्छी तरह से अपने हाथों की मदश से बिंज निकाल कर इसका जूस एड़ कर लेंगे मैं यहाँ पर दो लेमन का जूस एड़ कर रही हूँ इस तरह से लेमन का जूस एड़ कर लेने के बाद अपने हाथों की मज़र से इसे खुब अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे सारे चिकन को मसाले अच्छे से हम लगा लेंगे इस तरह से अलट पलट करते हुए हम सारे चिकन के पीसे इसको हम मसाला लगा लेंगे इस तरह से यह बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही जल्दी बन जाती है इस तरह से हम चिकन को मसारा लगा लेंगे अभी हम इसको कवर करकर एक घंटे के लिए मेरिनेट होने के लिए रख देंगे अभी एक घंटे के बाद हम यहाँ पर चिकन को फ्राइ करेंगे यहाँ पर मैंने बैन ले लिए इसको इसमें तेल डाल कर गरम कर लिए हो अपनी ताप से आप ओयल का यूज़ करें स्टार लॉंग की लिए तीसली काली मिश्के दाने तीन चल्चार डाल से मिश्के पीसे और आदे तमर साहे तीरा एड़ कर लेंगे यह थोड़ा सा फ्राइ होने के बाद हम इसमें कड़ी पत्ते एड़ करेंगे कड़ी पत्तों को अच्छी तरह से हम फ्राइ कर लेंगे कुछ सेकेंद से लिए गरम मसाला और कड़ी पत्ते फ्राइ होने के बाद अभी यहाँ पर ए इसलिए पूरा चिर्ग डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डाल कर हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तुब अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे इस तरह से यह बहुत यम्मी बहुत डस्टी चिकन सुखा बनता है आप यह एक बार ज़रूर त्राय करिएगा मिक्स करने के बाद हम इसे कवर करकर चार से ूतित पकाएंगे रिद्रफ दिशमें हम zwिलाते भी रहेंगे कवर निशसे करते हुए रिसमों इसे अंदर जो भी आप अइए पानी नगिंडा इस पानी को भी हम साथ मिनी चुकाते रहेंगे हमारा चिकन भी जल जाएंगी ऐसी पानी में हमे तोड़ा पाणी ओठ लिए था और चिकन का पानी भी छोटता हاي यही पानी में हम यहसे अच्छी तरह से भूनेगे आई फिलें कर दिख़ने त्युक्ति पर एंदेट करकर आप चाहें तो इसमें इडिना भी आइड कर सकते हैं, इसी अच्छी तरह सी हम मिक्स कर लेंगे, हालेट पर आइड करकर, इसकेंदर जो ये एक्स्ट्रा पानी दिख रहा है, इस पानी को हम अच्छी तरह से शुका देंगे, जब तक हमारा तेल ना दिखें, हम शुका के टेल साइम से आ चुका है अच्य तेरह से 이га मिक्स कर लेंगे रोज अच्छी कर लेंगे अनुद त्ग लै बिए अच्छी तरह तरह से उखोज चुका है अभी हम कवर कर देंगे दो मिनिट के लिए हम लो मिनिट के-लिए पर दंपा रखेंगो जो उगलियां चाटने पर मजबूर कर देंगा वह वाला ये चिकन है बहुत ही बहुत ही टेस्टी बनता है ये चिकन आप एक बार जरूर ट्राइ करिएगा इसे हम सर्फ कर सकते हैं रोटी पराटे और स्टीम राइस के साथ दोस्तों व्यूडियो पसंद आये तो प्लीज प मिलें तैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं फिर एक न्यू रेसिपी के साथ जब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा अपना खयाल रखिएगा और खुश रहिएगा अल्ला हाफीज